नमस्कार। बागवानी फसलों को बढ़ावा देने और किसानों की आय में वृद्धि के लिए भारत सरकार ने Rashtriya Bagwaani Mission की शुरुआत की। तो Rashtriya Bagwaani Mission है क्या, इसके क्या उद्देश्य है और हमारे किसान भाई इसका लाभ किस तरह से उठा सकते हैं, इस विषय में जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं जनपद वाराणसी के वरिष्ठ उद्यान निरीक्षक ज्योति कुमार सिंह। सिंह साहब, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार किसान भाइयों।
ये Rashtriya Bagwaani Mission की जो शुरुआत भारत सरकार ने की है, तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या है?
जी। देखिए, Rashtriya बागवानी विकास मिशन जो भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया, उसमें हर प्रदेश से उसका एक कोऑर्डिनेटेड प्रोजेक्ट बनाया गया, जिसे इंटीग्रेटेड कह के हम कहते हैं एकीकृत बागवानी विकास मिशन। तो इसका जो उद्देश्य ये था कि किसानों को कई चरणों में लाभान्वित करना। प्रथम चरण था कि हम किसी विशेष क्षेत्र विशेष में किसी फसल का अधिकता से उत्पादन करें और उसके उत्पादन की तकनीक में वैज्ञानिक विधि का प्रयोग करें और नवीन तकनीकों का इस्तेमाल करते हुए उसके उत्पादन एवं उत्पादकता को भी बढ़ावें, साथ ही उसकी गुणवत्ता का भी विशेष ध्यान रखा जाए।
हम्म।
तो ये तमाम ऐसे बिंदुओं थे जिस पे कि बागवानी का कार्यक्रम प्रारंभ हुआ। तो जैसे जी।
तो ये Rashtriya Bagwaani Mission में कौन-कौन से, एक तरह से कहा जाए कि बागवानी फसलें हैं, फूलों की, फलों की, सब्जियों की और मसालों की।
जी। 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 तो अगर इनको बृहत रूप में जैसा आपने कहा कि फलों की बात करें तो जनपद वाराणसी में मुख्य रूप से हमने सबसे पहले अमरूद उत्पादन को बढ़ावा दिया। इसके बाद फिर हमने केले की फसलों को भी लिया और आप जैसा जानते हैं कि बनारस में लंगड़ा आम भी काफ़ी प्रसिद्ध है, तो लंगड़ा आम को भी बढ़ावा देने के भी कार्यक्रम हमने इसमें सम्मिलित किए। तो इस तरीके से ये बागवानी की बात हो गई जिसमें फलों की बात हमने कर ली। फिर आपने कहा कि सब्जियों की, तो सब्जियों में संकर साग भाजी उत्पादन का एक बहुत अच्छा क्षेत्र वाराणसी में है। विशेष तौर से अगर आप देखें तो मिर्च का उत्पादन यहाँ बहुत अच्छा होता है और आप पत्ता गोभी देख लें, फूल गोभी देख लें, टमाटर देख लें। और इसी तरीके से रबी मौसम के बाद जब आप खरीफ की बात करें या जायद की बात करें तो कुकर बिट स्कूल के मतलब उनके भी अच्छे खासे, जैसे आपका कुम्हड़ है, आपका करेला है, आपका जो लौकी है, इन सब का बहुत अच्छा उत्पादन होता है। तो सरकार ने इसको भी बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय बागवानी विकास मिशन के अंदर इसको सम्मिलित किया। विशेष तौर से जैसे इकाई लागत की बात करें तो पचास हज़ार इकाई लागत प्रति हेक्टेयर है, तो सरकार इसमें आपको चालीस परसेंट तक की छूट, मतलब बीस हज़ार रुपये प्रति हेक्टेयर की दर से आपको अनुदान उपलब्ध कराती है, जिससे कि आप संकर साग भाजी का क्रय करके और उसका उत्पादन कर सकें। जहाँ तक जी।
और फलों को भी बढ़ावा देने के लिए 40% सब्सिडी है।
जी, फलों में जैसे केले की बात कर लें तो इसमें भी चालीस परसेंट की सब्सिडी है, करीब चालीस हज़ार रुपया प्रति हेक्टेयर, जिसमें प्रथम वर्ष में आपको तीस हज़ार और द्वितीय वर्ष में नौ हज़ार आठ सौ कुछ रुपए जो है आपको उपलब्ध करा के सरकार इसमें आपको सब्सिडी देती है। इसी तरीके से आप अमरूद में है केले में है, तो हर जगह सब्सिडी आपको प्रोवाइड की जा रही है। आप अब बात की आपने इसकी मसाले की बात की, तो मसाले में मुख्य रूप से हमारे क्षेत्र में प्याज की खेती बहुत अच्छी होती है, तो प्याज को बढ़ावा देने के लिए भी हमने प्याज की खेती में भी सब्सिडी देने का पूरा इसमें व्यवस्था की गई है और प्रत्येक किसान को भी 40 परसेंट के अनुदान पर हम एन का बहुत अच्छा प्याज का बीज हम उपलब्ध कराते हैं। इसी प्रकार आप देखेंगे कि लहसुन की खेती को बढ़ावा दिया गया उसी हिसाब से। पुष्प की बात करें तो हमारे यहाँ दो तीन तरीके की पुष्प की कैटेगरी है। एक तो कट फ्लावर जिसमें गुलाब है, ग्लेडुलस है और लूज पुष्प जो कि हमारे यहाँ मुख्य रूप से गेंदा के रूप में उत्पादन किया जाता है। इसकी जो है मालाएं बनाई जाती हैं और मंदिरों में इसका बहुत अच्छा प्रयोग है। तो इसमें भी हमने जो 40 परसेंट की छूट दे रखी है, तो जिससे किसान अपने उत्पादन को बढ़ावा दे।
मतलब चाहे फल हो, सब्जी हो, मसाले हो, सब पर जो है चालीस परसेंट अनुदान सरकार देती है।
चालीस से पचास परसेंट, चालीस से पचास परसेंट तक। जी जी जी
सिंह साहब, बात आती है इनोवेशंस की, टेक्नोलॉजी की, तो आजकल पॉली हाउस, ग्रीन हाउस, इस सबको भी बढ़ावा देने की बात हो रही है।
जी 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 बिल्कुल।
तो क्या इस मिशन में ये जो पॉली हाउस और ग्रीन हाउस भी सम्मिलित है?
जी बिल्कुल सही कहा आपने कि जब तक संरक्षित खेती को बढ़ावा नहीं देंगे तब तक हम किसानों की आय की सुनिश्चित व्यवस्था नहीं कर पाते, क्योंकि खुले में आप जब खेती करते हैं तो उसमें बहुत से प्रभाव हैं, चाहे वातावरण के हों, चाहे जैविक प्रकोप आप समझ लें, तो इन तमाम प्रभावों से फसल को बचाने के लिए संरक्षित खेती का को बढ़ावा देने के लिए भी इसमें व्यवस्था की गई, जैसे पॉली हाउस का निर्माण।
नहीं कर सकते,
अगर आप आठ बिस्से की भाषा में कहें, लोकल बोलचाल की भाषा में जिसे हम एक हज़ार वर्ग मीटर कहते हैं, तो आठ बिस्से का अगर आप पॉली हाउस लगाना चाहते हैं तो उसमें आपको चार लाख सड़सठ हज़ार पाँच सौ रुपये का अनुदान उसके निर्माण में मिलेगा, जबकि इकाई लागत उसकी नौ लाख पैंतीस हज़ार है।
मतलब काफ़ी सब्सिडी है।
काफ़ी पचास परसेंट सब्सिडी, इसलिए मैंने कहा। और दूसरी बात, अगर उन पॉली हाउस के अंदर आप कोई अच्छी सब्जी करना चाहते हैं या किसी पुष्प की खेती करना चाहते हैं तो इस पर भी हम आपको अतिरिक्त जो है लाभ देते हैं और छूट देते हैं। सब्जी की खेती अगर आप मान लिया पॉली हाउस के अंदर खीरा करना चाहते हैं और जानते हैं कि पॉली हाउस के अंदर वो खीरा किया जाता है जो कि पार्थिनोकार्पिक हो, बड़ा महंगा उसका बीज आता है, तो वहाँ पे हम सत्तर हज़ार रुपये तक की छूट आपको एक आठ बिस्से के पॉली हाउस में सीड पर दे देते हैं।
नहीं तो इसके लिए आप लोग तकनीकी प्रशिक्षण भी देते हैं, इसलिए कि वहाँ तकनीक की बात हो जाती है।
जी हाँ जी, तकनीक देखिए इसके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके अंदर प्रशिक्षण और गोष्ठियों का भी आयोजन किया जाता है और समय-समय पर हम किसानों के 50 कृषकों के बैच के या 400 किसानों का एक संगोष्ठी या मेला भी हम आयोजित करते हैं, जिसमें हमारे यहाँ भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान है, हमारे काशी हिंदू विश्वविद्यालय है, यहाँ यूपी कॉलेज है, इनके जो प्रवक्ता हैं या वैज्ञानिक हैं, इनके साथ हम एक मंच पर किसानों को और वैज्ञानिकों को साझा मंच उपलब्ध कराते हैं कि वो अपने प्रश्न पूछ सकें और उनके हम उनके उत्तर वहाँ पे दिला सकें। तो ये पूरा प्रयास होता है कि वैज्ञानिक और हमारे किसान एक मंच पर आएँ, प्रजातियों के बारे में चर्चा करें, रोगों के बारे में चर्चा करें और तकनीक के बारे में चर्चा करें।
बारे में चर्चा करें।
और विशेष तौर से आप देखते हैं कि खाद, उर्वरक और रसायन, इनका समुचित प्रयोग होना बहुत आवश्यक है। अधिक मात्रा में कहीं ना कहीं आपको कष्ट देगा ये। और अभी आपने सुना भी होगा हाल के दिनों में हम अब विदेश व्यापार की तरफ बढ़ चले हैं। तो हम जी बिल्कुल बिल्कुल आप देखेंगे खाद्यान्न की बात करें, जी खाद्यान्न देखिए आसान है निर्यात करना क्योंकि उसको आप रख सकते हैं, लेकिन सब्जियों का भंडारण और उसकी समयावधि के हिसाब से उसको देखते हुए कम समय में हमें उसको उपभोक्ता तक ले जाना होता है, ये बहुत बड़ा चैलेंज है।
हाँ, काफ़ी जो है फल फूल सब्जियां जो है निर्यात हो रही हैं, वो भी बनारस से,
तो इसमें भी हमारे यहाँ एपीडा का कार्यालय यहाँ खुला हुआ है और निर्यात की संभावनाएं बढ़ गई हैं। हमारे यहाँ आप देखेंगे कि करखियाओं में पैक हाउस का निर्माण हुआ है जहाँ पे किसान अपनी सब्जियों को रख सकते हैं। आप राजा तालाब में चले जाएँ, वहाँ भी हमारे पास स्टोरेज की व्यवस्था हमने डेवलप की हुई है। तो ये तमाम सुविधाएं जो उपलब्ध कराई जा रही हैं किसानों को कि अपने उत्पाद को संरक्षित रखें और कम समय में सीधे व्यापार में, विदेश व्यापार में ले जाके उसका लाभ कमा लें।
मतलब वो अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं।
जी जी जी
सिंह साहब, इन योजनाओं का लाभ लेने के लिए हमारे किसान भाइयों को मतलब एक तरह से क्या कहा जाए कि क्या क्या फॉर्मेलिटीज पूरी करनी पड़ेगी और किन दस्तावेजों की ज़रूरत पड़ती है और वो कहाँ संपर्क करें?
जी बिल्कुल, देखिए उसके लिए आपको या तो मेरा विभाग का कार्यालय है, जिला उद्यान अधिकारी वाराणसी का कार्यालय बिल्कुल कचहरी के पास है, आप जब भी आवें वहाँ हमसे संपर्क कर लें। नहीं अगर आपको आने में दिक्कत है, आप दूर दराज के किसान हैं, तो जन सुविधा केंद्र पर आप जाके देखेंगे कि हमारा वहाँ पे डीबीटी पोर्टल है, डीबीटी हॉर्टिकल्चर का एक पोर्टल है, W W dot U P horticulture, DBT horticulture के नाम से पोर्टल चलता है। तो इस पोर्टल पे आप जाके अपने आप को क्लिक करेंगे और वहाँ जाने के बाद आप अपना जनपद सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद आप अपनी फसल जो भी आप लेना चाहते हैं, चाहे आप सब्जी की खेती हो, फल हो, फूल हो, जो भी आप लेना चाहते हैं उसको आप चयन करेंगे। और जो डॉक्यूमेंट आपको ज़रूरत पड़ेगी, जो आपने कहा, उसमें सिंपल आपकी खतौनी, आधार कार्ड और बैंक पासबुक की फ़ोटो प्रति, जिसमें आपका बैंक खाता, शाखा, बैंक का नाम और आईएफएससी कोड बिल्कुल स्पष्ट हो, उसको आपको अपलोड कर देना है। और जैसे ही आप ये अपलोड करेंगे, एक रजिस्ट्रेशन नंबर आपका जनरेट हो जाएगा। और इस स्कीम की सबसे बड़ी अच्छाई ये है कि प्रथम आवक प्रथम पावक, जो पहले अपना अप्लाई करेगा उसे पहले उसका लाभ मिलेगा। इसमें किसी तरीके की सिफारिश करने की ज़रूरत नहीं है कि साहब मुझे लाभ दे दिया जाए।
हम्म हम्म
आप एक सूचीबद्ध तरीके से हमारी पोर्टल पर अंकित हो जाएंगे और जो प्रथम आया हुआ किसान है हम उसको प्रथम लाभान्वित करेंगे।
मतलब उसको अब ऑफिस का भी चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा, अपने पास जो एक तरह से कहा जाए जन सुविधा केंद्र है, वहाँ वो बैठ करके अपना रजिस्ट्रेशन करा लें और योजना का लाभ वो वहीं से सीधे ले सकते हैं।
बिल्कुल जी। जी जी बिल्कुल वहाँ से ले लें। आपको फिर आगे की जो ज़रूरत पड़े, हमारे पास टेक्निकल कोई सपोर्ट की ज़रूरत हो, अपने जो कुछ अभिलेख हैं जो हमारे साथ आप करेक्शन कराना चाहते हैं या उनको अपडेट करना चाहते हैं, तब आप हमसे संपर्क करें, हम आपके करेक्शंस, अपडेट और उनकी रिकॉर्ड कीपिंग का काम हम कर लेंगे आपके साथ मिलके।
सिंह साहब, राष्ट्रीय मिशन एक तरह से कहा जाए कि काफ़ी दिनों से चल रहा है, तो इसका किस तरह से प्रभाव जो है देखने को मिला?
जी। जी। जी, देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है, समसामयिक है कि उत्पादन और उत्पादकता, ये तो बहुत बड़ा चैलेंज था जब राष्ट्रीय मिशन शुरू हुआ। लेकिन अब आप देखते हैं कि हम कोई भी खाद्य पदार्थ या सब्जियाँ या फल अब उसको देख के उसके साइज़ के अनुसार, उसके रंग रूप के अनुसार खरीदते हैं और हम उसमें भी कैटेगराइज करने लगे कि हमको अच्छा चाहिए, कोई कहता नहीं हमको जैविक चाहिए। तो अब खाने में क्वालिटी की बात हो गई कि हमें गुणवत्ता युक्त, कितना गुणवत्ता युक्त हमें खाना चाहिए और कैसा फल चाहिए, किस रंग का चाहिए, किस रूप का चाहिए।
गुणवत्ता की,
तो ये जैविक खेती की ओर हमें बढ़ावा लेके जा रहा है और साथ ही साथ हमारी जो उत्पादन की क्षमता है उसमें तो विकास हुआ ही हुआ, लेकिन गुणवत्ता युक्त उत्पादन में जो हमारा प्रयोग हुआ वो सबसे ज़्यादा हुआ। तो ये हॉर्टिकल्चर मिशन या जिसे आप एकीकृत बागवानी मिशन कहते हैं, ये उत्पादन से गुणवत्ता युक्त उत्पादन की ओर जा रहा है। और आखिरी सीढ़ी जो होती है वो होता है विपणन, मार्केटिंग। और उसके अलावा अगर आप कोई चीज़ मार्केटिंग नहीं कर पाते हैं तो उसकी प्रसंस्करण, उसको रखने की कला आपको सीखने की ज़रूरत है।
तभी उसका आप एक तरह से अच्छा मूल्य पा सकते हैं।
अच्छा मूल्य पा सकते हैं, क्योंकि जानते हैं कि आप खेत से, किसान के खेत से चली हुई सब्जी उपभोक्ता की मेज तक आते आते या उसकी डाइनिंग टेबल तक आते या खाने की प्लेट तक आते आते उसमें 25 से 30 परसेंट तक का क्षरण हो जाता है। तो इसको रोकने के लिए हमने पैक हाउस बनाने की व्यवस्था दे रखी है, उसमें भी 2 लाख रुपए का अनुदान है कि नौ बाई छः का आप मीटर का आप पैक हाउस बना लेते हैं और उसमें 4 लाख इकाई लागत आती है, हम 2 लाख रुपए आपको अनुदान दे देते हैं, तो वहाँ आपकी सब्जी की सुरक्षा हो गई। उसके बाद जब आप वो उपभोक्ता के टेबल तक आती है तो हम उसमें प्रसंस्करण की तकनीक भी अपना देते हैं कि आप किस तरीके से उसको प्रसंस्कृत भी कर सकते हैं। सब्जियों के विभिन्न उत्पाद प्रसंस्करण करने की तकनीक पर भी हम उसको आपको छूट देते हैं। अगर आप कोई
और अधिक समय तक कैसे सब्जियों को रखा जाए, इसके बारे में भी आप लोग जानकारी देते हैं।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल पैक हाउस में तो पहला काम ही यही होता है कि किस तरीके से उसकी साफ सफाई की जाए, उसकी ग्रेडिंग की जाए और किस हिसाब से पैकिंग करके उसको मंडी में ले जाया जाए। तो आधा तो आप देखते हैं कि सब्जियाँ आपस में रगड़ खाने से या आपस में सही ढंग से पैक न करने के कारण ख़राब होती हैं, तो 10% तो हम वहीं रोक लेते हैं पैक हाउस के चलते।
हाँ,
और उसके बाद उनको किस तरीके से उसका तुड़ाई उपरांत प्रबंधन किया जाए, किस अवस्था में तुड़ाई की जाए, कितनी दूर आप उसको लेके सब्जियों को जाना चाहते हैं, किस अवस्था में उसको तोड़ के उसको पैक किया जाए, ये भी बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है।
अगर किसान भाइयों को अच्छा मूल्य लेना हो तो।
जी जी, अब मान लिया कि आपको स्थानीय मंडी में जाना है तो 2 घंटे 4 घंटे में आप पहुँच जाते हैं, लेकिन मान लिया आप कलकत्ता की मंडी में जाना चाहते हैं तो आपको समय उसमें चाहिए, तो उसको एक्सपोर्ट भी करना है।
और एक्सपोर्ट भी करना, जैसा कि यहाँ एक सुविधा हो गया है बनारस में।
जी जी बिल्कुल, अब यहाँ पे भंडारण की व्यवस्था हो चुकी है, तो आप उनको पैक हाउस में ले जाके आप भंडारित कर दें। और आपको ये भी सुविधा है कि उनकी पैकेजिंग कैसे की जाए, कि हर जगह की डिमांड अलग होती है। कोई कहता है मुझे चार किलो की पैकिंग में चाहिए। अभी आपने देखा सबसे जो सबसे निचले स्तर पे खेती होती जिसका नाम कोई नहीं लेता था, सिंघाड़ा, कितना पौष्टिक है, विदेशों में उसकी व्यापार हुआ, अरब कंट्रियों में हमने भी भेजा, चार चार किलो के पैकेट में ले भेजा हमने।
हम्म।
तो ये है हमारा Rashtriya Bagwaani Mission जो आपको
बस ज़रूरत है किसानों को एक तरह से अपडेट होने की, प्रशिक्षण लेने की, और विभाग से अगर जुड़ जाए तो निश्चित ही इसका लाभ उठा सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल लाभ हो सकता है।
ठीक है सिंह साहब, आप स्टूडियो में आए और Rashtriya Bagwaani Mission के बारे में हमारे किसान भाइयों को और दर्शकों को इतनी सी जानकारी दी। जानकारी देने और बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार किसान भाइयों।